केजरिवाल ने निवाद तो आपको बता दे कि जिस तरीके से लगातार कोरोना का केस बढ़ रहा है तो आपने सुना कि उनके क्या विचार थे और किस तरीके से कोरोना का प्रकोब बढ़ रहा है और लगातार बहाने बाजी सरकार कर रही है कि हाँ हम इस पर लगाम लगाने क कुरोना काल में जिस तरीके से लगातार कुरोना का प्रकूप बढ़ रहा है तो कहीं न कहीं कई सवाल या निशान खड़े हो रहे हैं बढ़ते अगली खबर के ओर आपको बता दे कि दिल्ली विधान सभा में बजट सत्र के अंतिम दिन चर्चा के दौरान सीयम अरविंद केजरिवाल ने बीजेपी पर जम का निशाना साधा और सीयम केजरिवाल ने देशभक्ती बजट पर कहा कि नजाने क्यूं बीजेपी और कॉंग्रेस विरोध करती है उन्होंने कहा कि मैं बीजेपी से पूछना चाहता हूं कि हमारे देश का तिरंगा भारत में नहीं तो क्या पाकिस्तान में फैरा जाएगा इसलामाबाद में फैरा जाएगा सीयम केजरिवाल ने दिल्ली के बजट को शांदार बताया और वित्तमंत्री को धन्यवाद किया उन्होंने कहा कि पिछले साल इस्तितियां खराब रही इसके बावजूद इतना अच्छा बजट पेश किया गया है लोग कहते थे कि अब तो शायद बिजली पानी की सबसीडी खत्म करानी पड़ेगी लेकिन पिछले साल भी सब फ्री रहा और अगले जो कि आने वाला साल है उस बजट में भी सब फ्री है तो जिस तरीके से अब इस पर भवाल छुडा हुआ है देश भक्ती बजट जब से आया हुआ है तब से लगातार संसद में भी हंगामा हुआ और जिस तरीके से बता दे कि अरवींद केजरिवाल लगातार बिजेपी सरकार को घेर रहे है उनका कहना है कि जो जंडे है राष्ट ध्वज है उसे दिल्ली में नहीं तो क्या पाकिस्तान के इसलामाबाद में फैराएव जाएगा इस पर कई सवाल या निशान भी खड़े हो रहे हैं जहां पर आपको बता दी कि सियम अरवींद केजरिवाल लगातार निशाना साथ रहे हैं उनका कहना है कि पिछले साल भी जिस तरीके से हमारा जो देश भक्ती बजट है वो पिछले साल भी सही था और आने वाले साल में भी काफी एहम होगा और सब कुछ फ्री होगा शाफ तॉर पर आपको बता दे कि अरवंद केजरिवाल का यह कहन normative का आपको बता दे कु問 से काफी लोगों को इस तरीके से बता दे कि उनका आरोप है कि विरोध कर रहे हैं लोग काफी लोग विरोध कर रहे हैं देश भकती बज़ट का तो इस पर सियम अर्विंद केज़िवाल ने बीजेपी पर निशाना साथ वे कहा है कि बीजेपी बताए कि क्या भाजपा जिस तरीके से उन्होंने सवाल किया है भाजपा से उन्होंने साफ तोर पर कहा है कि जो राष्ट ध्वज है उसे दिल्ली में न फैरा जाए तो कहां फैरा जाए क्या पाकिस्तान के इसलामाबाद में फैरा जाए और इस बजट को आपको बता दे कि अर्विंद के जिवाल ने खार्ष बताया है उनका कहना है कि जिस तरीके से पिछली बार की इस्तिती थी उस इस्तिती से कहीं न कहीं ये साफ और अच्छी इस्तिती है और जिस तरीके से अगली बजट में उन्होंने कहा है कि सब फ्री होगा पिछले साल भी सब फ्री था और आने वाले साल में भी सब कुछ फ्री रहेग को लेकर भी बात कहें थे तो जिस तरीके से वो लगातार इस पर अपनी बात कर रहे हैं और अपनी बातों को रख रहे हैं तो राहुल आनंद जी हमारे साथ जुड़े हुए है राहुल जी जिस तरीके से आम आदमी पार्टी के मुख्यमुंत्री अर्विंद के जीवाल बिजेपी पर आरोप लगा रहे हैं कि राष्ट ध्वज से बिजेपी को क्या आपती है और उनको मैं एक बहुत परा धन्यबाद देना चाहूंगा और उनको भी भार्टी अंता पार्टी को धन्यबाद देना चाहिए क्योंकि कम से कम भर्टी अंता पार्टी के चलते उन्होंने देश भक्ति का पार्ट तो सिखा और मैं बताता हूं कि उनसे ये जो अपनी party का जो अपनी party की येच हब्स सुधारने का पर्यास कर रहे है राश्ट्र भथती के वज़ाज से क्योंकि के पाटी के लोगों की संलिपता रही थी CAA-NAC में जिसके ओपर से अभी भी केस चल रहे हैं और इनों इनके पाटी के लोग वहां जाकर बिर्यानी बेगारा बाठते थे और कहते थे आंदोलन खत्म नहीं होना चाहिए जो एक स्पोज हो गए थे जब जेनु में जब अतार्किक मांगों पर वहां के बिद्याकिक बाठते थे तो उनका जाकर पीछे से यह समर्शन करते थे और बहुत सारी बाते जैसे कि जब एयर श्टाइक होती थी सर्जिकल श्टाइक होती थी तो उसके उपर यह लोग सबूत गैंते हैं जब यह सबूत मनते थे तो देश ने यह सारे चीश को देखा और अपनी छबी को सुधारने के लिए चुकी यह राजनिती करते हैं और इनों ने ही कहा था मैं आपको याब दिला दूँ कि इनों ने ही कहा था कि राम मंदिर मन्ने की क्या वशक्ता है वहां यूनिवर्सिटी मना दो अपने चुनाओं में इनों ने गरगर गुंकर बिल्ली के गली-गली में यह बाते कही थी और आज राजनिती करने के पर दूबत नहीं है क्योंकि यह राजनिती कर रहे हैं और अपनी चबी को सुधारने का यह परियास कर रहे हैं कि जंदे लगा देंगे राम मंदिर में युवां राम मंदिर मुझगो को दर्शन कराएंगे तो यह बोड़ में की प्रतिकरिया है इनकी जो यह लेते रहे है और हमने इनके मनज़ो पर फाइराना सुरू किया था तो इनकी क्या पृतिकरिया थी च्रचे सब्सक्राइब में राहूल 500 कई ते जुर चुक एंगे बहुत-बहुत स्वागत है एक रगाय। देगे स्क्ता कालीक अनुद कना चानी जीचा की जा सब्रकेन लुडसेस्ट ने वाद की तडिन संपना है। या रतनेश मिश्रा जी जिस तरीके से आम आद्मी पार्टी ने पहले जब चुनाओ था बज़े पी का कहना ये है कि जिस तरीके से जब चुनाव था तब तू राम मंदीर याद नहीं आई और अब जब चुनाव खतम हो गया तो राम मंदीर की याद आती है और ऑब जिस तरीके से आमादवी पार्टी ये जो बुजुर्गों को राम कि क clinicians कर आने के लिए प्रोपन दे रही है कि अ कि अ कि इसलसी है अ घुथ जो आटे वात कर सकत्रम थोले की जोँए को प्रश्माने सै मुआज़ कोई गुटने नहीं पहते है। कि इस उप्रका से घरका चूरे को सब्से कर चाहए अब किता आए प्रचा लुग दिना से लुग खे कर सिह कर दो जिस तरीके से राहुल आरन जी हम आपके पाशाना चाहेंगे दुबारा राहुल जी जिस तरीके से C.M. अर्विं केजिरिवाल ने ये बयान दिया है कि देशभक्ती बजट जो है उनका साफ तौर पे कहना है कि जो देशभक्ती बजट है इससे ज़्यादातर बिजेपी को आपती है दिखे अगर ये बिजेपी के बारे में नहीं कहेंगे तो फिर इनकी राजनीती पूरी नहीं होगी इनका तो कामी राह है कि केंदर से जोड़ा करकर अपने कामों को करने का ये वही लोग है जो पहले किशान बिल का समर्थन किये थें और बाद में उसका फार कर स्पीकर के साब ने फेक दिये थें तो इनके कतनी और करनी में बना ही उंतर है तो इनके उपर बहुत जड़ा बहुत सा नियकिया जा सकता है ये बस ब्रामिक प्रशार अपना करते हैं और दिल्ली जयल बोर्ड में जिस प्रकार के गोटालाए हुई है ये भी छुपा नहीं है, ये सारे लोग जानते हैं, कि दिलिली राजधादी है, और इसके उपर सब लोगों की नज़ने रहती हैं, और बीजेपी के ऊपर जो आरोप, प्रत्यारोप लोग लगा रहे हैं, तो ये तो सारे लोगी कर रहे हैं, लेकिन इसके ये याद होना चाह तो कम से कम इनको यह जरूर करना चाहिए इना नवने हमारे देश के जवानों पर भी सवालिया निशान करें ते जब और सर्जिकल स्ट्राइक की जब हमारी जवानों ने किया था इन्हों सबुत माला था तो ये बस आपना परचार करके बीजेपी को इधर उधर की बातों मे वो जाना चाहते हैं वहां की जंता को और उसे बस एक बोट बैंक की राजनीति टैयारा कर रहे हैं जो आगे ये करते ही है और कर भी रहे हैं जी राउलन जी रतनेश मिस्तरा जी आपने सुना कि जिस तरीके से उन्होंने कहा साफतोर पर कि बुजेपी ने साफतोर पर ये कह दिया है कि अर्विंद केजरिवाल अपनी राजनीती चमकाना चाहते हैं इसलिए वो ऐसे बयान दे रहे हैं जी वह दिए जी अमारी अदे लू prototype आगान से कह़ीं प्रेस्टाना चाहते हैं राउ हतार को नहीं समय अगिन ख़रा प्रतнов को sono दिए रदी तरीका को दिए तरीको बोर्ड़ियरां प्रतन सकंजर पुल्ड़िया है और दजाओ रजाओ में रजाओ फॉपमेंगे और आपिसे कंचे माइपें नगे, तम संसे के खिशेका किसे याद हो कीशे फे जाना आप्षाद और याद आपने आपें धेज़र लोगी करता हुँआ कि उते हैं तो जो तो तो जिस तो एंटे बाहता हर्व आख़र देद शनला उन्द जो ना की, यह गुद्धत आए रहता हुआ है स्टाइवरा दिशनों के लिया नहीं करें लिए भादत सब्सक्राद आख़रा के लिए आख़रा हुता हुआ है तो यहां नहीं है चलिए आप की कमी है चलिए आप दोनों का बहुत-बहुत धन्यवाद आपको बता दी कि जिस तरीके से लगातार बयान इस वक्ती बड़ी खबर सामने आ रही है इसी बीच दिल्ली शताब्दी ट्रेयन के डबे में भीशन आग लगी है इस वक्ती बड़ी खबर हम आपको बता रहे है डोईवाल के पास ट्रेयन के सी फाइप कोच में यह आग लगी है जोहां पर आपको बता दे कि देहरादून से शताब्दी ट्रेयन जा रही थी जिसमें आपको बता दी कि शताब्दी ट्रेयन के डब जो डिपे है उसमें आग लगी है ये भीशन डाग लगी है आपको बता दे कि डोईवाल के पास ट्रेन के C5 कोच में या लगी है जहां पर बता दे मिली जानकारी के अनुसार ये बस दहरादून इस तरीके से ट्रेन दहरादून जा रही थी इस वक्त की खबरों में फिलाल इतना ही देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहे हैं आर्या नियोर्स